हेलो आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं एक्सपेक्टेड एक्जाम टाइम लाइन की मेरा नाम शरद है मैं CEO & Co-Founder हूँ काटपल क्लासिस का आएफ्टी डेली का पास आउट हूँ सिक्स टाइमस 99 प्लस पर्सेंटाइल आ चुकी है मेरी काट में और यह मेरे पिछले चार्ड एटेंप्स ऑफ कैट हैं 17 18 19 20 और उनकी पर्सेंटाइल एक्सपेक्टेड एक्जाम टाइम लाइन जानना क्यों जरूरी कि होता है बिक अब हमें यह पता होना चाहिए कि कभ कौन से एक्साम आने वाला है इव इक्जाम आए Vermont और उसकीuyorsun मुझे हैं स्पेसिफिक प्रेटेशन कभ से शुरू कर देनी है, सारे exams हमें नहीं लिखने होते हैं, MBA के बहुत सारे entrance exams होते हैं, तो उन में से कौन-कौन से exam आपको अपने लिए highlight करना है, identify करना है, वो जानना बहुत ज़रूरी होता है, अभी अगर हम लोग देखें, तो हमारा सबसे important exam होता है CAD का, because इसमें majority of the colleges होते है हैं, जो CAD के थ्रू जाते हैं, तो इंडिया के बहुत colleges, I would say 80% of the colleges, take admissions via CAD, इसी के साथ साथ पैरलली हमारा NMAT का exam start हो जाता है, NMAT का exam नारसी मोंजी के लिए होता है, इनके different institutes के लिए होता है, और last year, November to January होता है, इनकी एक range होती है, CAD का exam specific date में होता है, one day exam होता है, नारसी मोंजी का एक arranged exam होता है, और इसमें multiple attempts भी possible होता है, तो मैं अभी आगे चलके हर exam का specific video बना दूगा, जिसमें उसका pattern, क्या specific त्यारी करनी होती है, उसका duration, उसकी dates, कब fill करना चाहिए, कब नहीं fill करना चाहिए, कौन सी dates select करनी चाहिए, ये सारे detailed videos में हम डालेंगे, इस video में हम बस ये समझ लेते हैं कि कौन-कौन से exams हैं और कौन से exams आपके लिए important है, so all those who are targeting top colleges, CAT definitely लिखना है, नारसी मोंजी के लिए and math भी लिखना है, third exam जो आता है, वो होता है IAFT का, IFT से जहां से मैंने पढ़ाई करी है, ये CAT के next week में होता है, इस बार बहुत delay हो गया था because of COVID and all but usually CAT जिस हफते होता है, उसके एक हफते बाद IFT का होता है, तो CAT की preparation जो हम लोग करके रखते हैं, उसको हम तुरंत IAFT में use कर लेते हैं, इससे IAFT के दोनों colleges Delhi and Kolkata का admission होता है और इन्होंने अभी एक नया campus भी खुला है, तो वहां का भी admission, IFT अपने entrance exam से कराता है, one day exam होता और सिर्फ IAFT के लिए होता है, this exam is for range of colleges, these two exams are only for their specific colleges, IAFT में क्या पढ़ना होता है, कैसे पढ़ना होता है, again हम detailed video में discuss करेंगे, उसके बाद हमारे पास आता है SNAP, यह fourth week of December में होता है, यह भी सिर्फ Symbiosis के जितने भी colleges हैं, इन्सिट्यूट्स हैं, उनके सब के लिए होता ह है, तो SIBM पूने हो गया है, CMHRD हो गया, इस तरीके के जितने भी colleges हैं, उनके लिए SNAP का exam होता है, पिछले साल अगें यह दो multiple बार हुआ था, but usually one day exam हुआ पड़ता है, SNAP के साथ ही साथ हमारा MyCat भी आ जाता है, अब देखो, जिसको MyCat में जाना है, SNAP में जाना है, तो they have to decide which exams they want to write, बहुत बार क्या होता है, exam dates collide कर जाती है, या फिर interview dates collide करती है, तो MyCat जो होता है, यह usually marketing के लिए, advertisement के लिए, in submedia के work के लिए, MyCat is a very good college, so if you want to work in the media industry, if you want to work in the communication industry, this college is the college that you want to get into, MyCat, इसका भी exam कैसे होता है, पैटर्न क्या होता है, यह सारी चीज़े हम लोग detail में discuss करेंगे, now again we have another exam which is CMAT, यह भी एक range of colleges के लिए होता है, तो Cat और उसके बाद CMAT, यह दूसरा exam है जिसमें बहुत सारे colleges participate करते हैं, तो आपके CMAT के score के basis पे बहुत सारे colleges लेते हैं, so you should also write CMAT, CMAT से Tier 1 colleges बहुत कम मिलते हैं, but people who are looking at Tier 2 colleges, CMAT is the exam that they should definitely write, जिनकी Cat में 99 percentile नहीं आ रही है, वो CMAT में अच्छी percentile ला सकते हैं, then we have ZAT, अगें यह एक Premier Institute का exam है, एक्जिलराई के लिए exam होता है, और first week of January में होता है, ZAT के साथ problem यह आ जाती है कि Cat के काफी दिन बाद ZAT होता है, तो advantage भी है, जिन लोगों ने तयारी नहीं की होती है ZAT के लिए, या इसका एक specific portion होता है, decision making, उसकी तयारी नहीं की होई है, तो वो सारे के सारे लोग ZAT की तयारी के लिए आपके पास enough time होता है, इसमें एक problem यह आती है कि Cat को देने के बाद, IFT को देने के बाद लोग थोड़ा सा relaxed हो जाता है, तो competition यहां पर dwindle होता है, जिसका Cat बहुत अच्छा हो गया, वो ZAT के लिए थोड़ा सा relaxed हो जाता है, जिसका नहीं अच्छा होगा, वो ZAT के लिए और मेहनत करता है, so you have an opportunity to get into a premier institute again by writing ZAT exam, जिसका exam IFT और CAT के एक महीने बाद हो रहा है, तो बहुत अच्छा time होता है, इसी के साथ साथ IRMASAT का exam भी होता है, first week of January में, IRMASAT is for IRMA, which is Asia's number one college in rural management, बहुत ही अच्छा college है, people who are of the agri background, people who want to work into agri industry, people who want to work into rural industry, rural development, बहुत सारी चीज़े हैं, और इंडिया में अगर देखोगे तो अभी जो cities and tier 1, tier 2 cities हैं, ये पूरी की तरीके से business houses ने occupy कर लिया है, business यहां तक पहुच गया है, now they are venturing into villages, rural areas, वो उनका नया market है, तो IRMA में आप काम करके काफी अच्छे opportunities और avenues open करते हो अपने लिए, इसका भी हम लोग अलग से वीडियो बनाएंगे, उसके बाद आता है TISNET, now TISNET is an exam for TIS, Tata Institute of Social Sciences, यहां पे थोड़ा ज़ा exam pattern different है, people who are more inclined towards social sciences, they should look for TISNET, यहां पे GK बहुत ज़ाद आती है, so if you are looking for TIS as your MBA college, then you should start working on your GK portion from today onwards, and the last exam is ATMA, यह भी एक range of colleges के लिए exam होता है, तो अगर हम range of colleges के बात करें, तो हमारे पास कितने exams है, CAT है, CMAT है और ATMA है, यह तीन exam तो हमें देने ही देने, if you want to open our chances to take admission into lot of institutes, now if I talk about tier 1 institutes, IAFT is something which you should look at, CAT is what you should write, NMAT है, ZAT है, IRMA है, यह सारी के सारे आपके top colleges हैं, जहां पर आप जा सकते हो, and then you also have a SNAP, you have my cat, and you have TISNET, और भी बहुत सारे exam होते हैं, बट मैंने इसमें majority of वो exams लिए हैं, जहां पर आप लोग अपने आपको देखना चाहते होगे, जिन colleges में, इसी के साथ साथ एक exam और होता है, MHCET, MHCET का अभी तक कुछ clarity नहीं आया है, because इस बार का यह exam उनका बहुत delayed चल रहा है, तो इसका जैसे ही notification आता है, कुछ clarity मिलती है, तो हम MHCET के बारे में भी आपको बताएंगे, और notify करतेंगे, अब यह सारी चीज़ें हमें पैदा चल गई हैं, हमारे पास एक calendar आ गया है, तो इसके साथ साथ तयारी कैसे करनी है, so there is something which we are providing on our YouTube page, जो की free resources की तरीके से आप use कर सकते हो, previous questions है, daily Qon series है, daily VARC series है, daily DILR के sets आ रहे हैं, और सबसे important है, you ask, we answer, हमारा telegram group है, हमारा whatsapp group है, हमारा facebook group है, इन groups के link description में आपको मिल जाएंगे, इन groups को join कर लो, और वहां पे आपको जो भी doubt है वो आप पूछते रहो, हम लोग उसके video solutions बना के आपको provide करते रहेंगे, and this is how we are trying to help all of you, we will be coming up with lot of announcement videos, with lot of videos related to colleges, admissions and preparation, so please like, share and subscribe, bell icon जरूर प्रेस कर लेना, so that जो भी video आए, वो आपको तुरंद मिल जाए और आप उसको तुरंद देख भाएंगे, and keep asking, keep learning, keep enjoying, and enjoy our day.